नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rojgar with Naveen official YouTube channel में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है क्योंकि खुफिया विभाग में आ चुकी है नई भर्ती। जी हां दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो खुफिया विभाग की नई भर्ती के बारे में। सबसे पहले आपको प्रूफ दिखा देते हैं ताकि आपको विश्वास हो जाए कि ये भर्ती आ चुकी है। दोस्तों आप देख सकते हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से नई भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और यहां पर जो वैकेंसी निकाली गई है वो अलग-अलग स्टेट से वैकेंसी है। आप देख सकते हैं यहां पर दिल्ली, चेन्नई, जयपुर, राजस्थान, मुंबई, महाराष्ट्र, नागपुर, अलग-अलग लोकेशन से यहां पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और दोस्तों ये जो वैकेंसी है केवल 10वीं पास कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसी है। अगर दोस्तों आप 10th class pass है तो आप सभी कैंडिडेट्स जो हैं 100% एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप 10वीं क्लास पास है तो इस साल 2023 में आपको एक गवर्नमेंट जॉब मिल सकती है, केवल आपको अप्लाई करना है। दोस्तों यहां पर टोटल जो वैकेंसी रिलीज की गई है वो आप देख सकते हैं 677 है, यानी कि पौने सात सौ पोस्ट पे ये वैकेंसी निकाली गई है। इसके आवेदन आप देख सकते हैं कब से कब तक चलेंगे, 14 अक्टूबर से लेकर के 13 नवंबर तक, ठीक है। तो 14 अक्टूबर से इसके ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट किए जा रहे हैं और लास्ट डेट जो है 13 नवंबर है, ठीक है। तो अप्लाई करने का प्रोसेस क्या रहेगा, सिलेक्शन का प्रोसेस क्या रहेगा, सैलरी आपको कितनी मिल रही है, सारी जानकारी आपको देंगे। वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। और आगे बढ़ने से पहले जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें क्योंकि लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है। और दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और रोजाना इसी प्रकार गवर्नमेंट जॉब की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए फ्रेंड्स हमारे यूट्यूब चैनल को आज ही सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं खुफिया विभाग भर्ती 2023 के बारे में। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं ministry of home affairs MHA की तरफ से आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो की तरफ से आ चुकी है नई रिक्रूटमेंट इस साल 2023 की। और यहां पर जो वैकेंसी निकाली गई है वो है एमटीएस की वैकेंसी, एसए की वैकेंसी और एमटी की वैकेंसी। डिटेल्स में आपको जानकारी देंगे कौन-कौन सी वैकेंसीज हैं। और ये जो वैकेंसी है ऑल इंडिया की वैकेंसी है, यानी कि इंडिया के किसी भी स्टेट एंड डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हैं फ्रेंड्स तो आप सभी कैंडिडेट्स मेल और फीमेल अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबल हैं। तो इसके आवेदन कब से कब तक चलेंगे, 14 अक्टूबर से 13 नवंबर तक, और 10वीं पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए आपको डिटेल्स में जानकारी देते हैं सीधा Official Website के माध्यम से। दोस्तों हमारी जो Official Website है वो है tips viral buzz dot X Y Z. दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले नई गवर्नमेंट जॉब की जानकारी दी जाती है। आप चाहें तो इसे गूगल में टाइप करके सर्च कर सकते हैं। जैसे फ्रेंड्स आप सर्च करेंगे आप सीधा हमारी Official Website पर आ जाएंगे। तो नोटिफिकेशन जैसा कि मैंने आपको दिखाया इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ होम, होम अफेयर्स की तरफ से ये वैकेंसी निकाली जा रही है, ठीक है। और हम आ चुके हैं वेबसाइट पर। आज हम बात करने जा रहे हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में। दोस्तों यहां पर टोटल वैकेंसी आप देख सकते हैं 677 है और कौन-कौन सी पोस्ट है वो आप देख सकते हैं। ऐसे मतलब सिक्योरिटी असिस्टेंट की पोस्ट है और एमटी यानी कि मोटर ट्रांसपोर्ट की वैकेंसी है। कुल मिला के ये जो वैकेंसी है 362 है। वहीं बात की जाए एमटीएस की यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ की तो 315 पोस्ट पर ये वैकेंसी है। तो टोटल वैकेंसी हो जाती है 677, ठीक है।
वहीं बात की जाए अप्लाई करने के प्रोसेस की, तो इस वैकेंसी के लिए केवल आपसे ऑनलाइन आवेदन मांगे जा रहे हैं और ये जो जॉब है ऑल इंडिया की जॉब है, मेल फीमेल सभी के लिए। लड़कों के साथ साथ लड़कियां भी अप्लाई कर सकती हैं। सैलरी की बात की जाए तो इक्कीस हजार सात सौ से लगभग सत्तर हजार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिल रही है। और एप्लीकेशन फीस जो है यहाँ पर जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए केवल पाँच सौ रुपये है, जिसका पेमेंट आप सभी को ऑनलाइन करना है। बाकी एससी एसटी पीडब्ल्यूडी और फीमेल्स के लिए पचास रुपये है। तो आप सभी कैंडिडेट से जो है फीस यहाँ पर ली जा रही है, जिसका पेमेंट आपको ऑनलाइन करना होगा। अब बात कर लेते हैं कि आईबी की इस वैकेंसी के लिए एज लिमिट क्या रखी गई है। तो कम से कम जो है अठारह साल की आपकी एज होनी चाहिए, मैक्सिमम सत्ताईस साल तक के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तो है क्राइटेरिया जनरल वालों का। बाकी अगर आप एससी एसटी या पीडब्ल्यूडी या फिर अगर आप ओबीसी एनसीएल कैंडिडेट्स हैं तो आप आयु सीमा में छूट का बेनिफिट ले सकते हैं, जो कि एज पर गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग होगा। ठीक है, अब बात करते हैं सिलेक्शन के प्रोसेस की। यहां पर सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होने वाला है, तो यहां पर आपका केवल सीबीटी बेस्ड एग्जाम लिया जाएगा, जो कि टायर वन और टायर टू आपके दो एग्जाम होंगे। दोनों ही पेपर अगर आप क्रैक कर लेते हैं तो यहां पर केवल आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अब बात करें कि क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है, तो किसी भी पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं आईबी की इन वैकेंसी के लिए तो केवल यहां पर दसवीं पास रखा गया है। अगर आप टेंथ क्लास पास हो चुके हैं फ्रेंड्स तो आप सभी कैंडिडेट्स जो हैं एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, दसवीं पास के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, अप्लाई कीजिएगा। इसके आवेदन जो है चौदह अक्टूबर से स्टार्ट किए जा रहे हैं और लास्ट डेट जो है तेरह नवंबर दो हजार तेईस है। यहां से अप्लाई कर पाएंगे। यहां से आप जो है फ्रेंड्स इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। तो चौदह नवंबर, चौदह अक्टूबर से इसके आवेदन शुरू किए जा रहे हैं। बाकी सारी जानकारी यहां पर आपको दे रखी है। यहां पर एज लिमिट क्या है और क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं, मैट्रिकुलेशन टेंथ पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। पे स्केल क्या है, इक्कीस हजार सात सौ से लगभग सत्तर हजार रुपए पर मंथ है। ठीक है, और एमटीएस के लिए अठारह से लगभग छप्पन हजार रुपए। बाकी सभी जानकारी यहां पर है, जैसा कि एग्जाम का सेंटर कहां पर आएगा, एग्जाम किस प्रकार लिया जाएगा, एग्जाम का पैटर्न आप यहां से देख सकते हैं। टायर वन का एग्जाम का पैटर्न क्या होगा, टायर टू का क्या होगा। ठीक है, तो एक एक घंटे का आपको समय मिलेगा, दोनों ही पेपर में आप चेकआउट कर सकते हैं। और यहां पर कैटेगरी वाइज फीस कैसे पे करनी है, आवेदन आप देख सकते हैं चौदह अक्टूबर से तेरह नवंबर तक चलेंगे। बाकी सभी जानकारी आप नोटिफिकेशन से ले सकते हैं और इन वैकेंसी के अलावा और भी नई जॉब की अपडेट आप हमारी वेबसाइट से ले सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you so much.